अगर खाना स्वाधिस्ट हो तो खुद को तेजी से खाना खाने से रोक पाना मुश्किल हो सकता है लेकिन कभी-कभी खाने की गती को कम करना पड़ता है यही है आज की हमारे दारादा की चुनावती जैक को सबसे तेज खाना होगा चेल्सी को मध्यम गती से और आमा को धीमी गती से और वे सब शुरू करेंगे न्यूटेला के साथ यह कितना स्वादिस्ट है मैं तो इसका मज़ा अराम से लूगी खेर तुम अपना समयल हो मुझे तो न्यूटेला बहुत पसंद है इसलिए मैं धीरे धीरे नहीं खा सकता स्वादिस्ट वाह तेज हाँ चलो थोड़ा मज़ा लेते हैं चेल्सी ऐसा करने की अनुमाती नहीं है लेकिन मुझे मानना होगा काफी वज़ेदार है यह तुमने क्या किया उफ मैं चॉकलेट में ढग गया ओ, कितना बुरा अब मैं तुम दोनों को मास्टर क्लास देती हूँ न्यूटेला को ऐसे खाया जाता है कि इसके लाजवाब स्वाद का मज़ा ले सको मैं भी तो यह दिखाना चाहता था लेकिन मुझे याद आ रहा है कि तुम्हारे वज़स से चॉकलेट में ढग गया था अब मेरी बारी है तुम्हें मज़ा चखाने का अब मैं तुम्हारे न्यूटेला में यह जूतिय वाला पेंट डालता हूँ अब स्वादिस्ठ है या नहीं नहीं, या क्या छी, ओ हाहा, मैंने तुम्हें सबक सिखाया अच्छा है दोस्तों, तुम लोगोंने थोरी शरारत कर ली एमा, क्या तुम अभी तक खा रही हो लाओ वो धर दो ओ, मेरे पास थोड़ा और न्यूटेला बचा हुआ है अरे यार अब चेल्सी को एकदम तेजगती से खाना है जैक को धीरे और एमा को कहीं बीज में और हमारे दोस्त इस बार खाएंगे बर्गर्स मुझे बर्गर बहुत पसंद है खास करके चीज के साथ वाह, इसमें चीज है कितना स्वादिस्ट है मैं रूख ही नहीं पा रही हूँ मुझे समझने आ रहा है कि तुम्में इतनी हरवड़ी क्यों है वाह, और चीज और मैं, मैं शायद यह बदल देती हूँ तुम कितने धीरे हो जैक अब बर्गर और भी स्वादिस्ट है बहुत बड़िया क्या, इतना बड़ा अरे, तुमने यह कैसे किया मुझे तो लगा मैं तेजी से ही खा रहा था आगली बार मैं से कोई संकुछ नहीं करूंगा जैक, तुम्हें सावधान होना चाहिए लेकिन उदास मत हो देखो एमा कितनी खुश है नया दौर मतलम नई गती जैक को तेज, एमा को धी और चेल्सी को मध्यम गती अब है बबल गम खाने का समय इस रोल को खोल कर क्यों खाये अगर यह ऐसे ही स्वाधिस्थ है मुझे बबल गम बहुत पसंद है वाँ, जैक, तुम कितना तेज खाते हो मुझे तो थोड़ा-थोड़ा करके खाना पसंद है इससे गम का स्वाध अच्छे से आता है दोस्तो, इतनी हरवडी में क्यों हो यह गम इतना स्वाधिस्थ है इसको तो आराम से धीरे-धीरे खाना चाहिए जैसे मैं खा रही हूँ सही कह रही हो एमा और चेल्सी तुम्हें बढ़ियां काम किया और तुम जैक, तुम्हें तो भुगतना होगा उस गम के बड़े टुकडे को चबाते हुए बबल फुलाने का समय कैसा है? इतना चोटू सा बबल वैसे एमा, क्या तुम बबल फुला सकती हो? ओ, लगता है मैंने थोड़ा ज़्यादा कर दिया माफ करना? एमा को फिर से धीरे से खाना होगा जैक को मध्याम और चेल्सी को तेजी से क्या इन तीनों को ब्रॉकली पसंद है? मुझे तो बिल्कुल नहीं मुझे तो बिल्कुल भी नहीं कितनी बद्बू आ रही है लेकिन मेरे पास एक आईडिया है मैं बस अपना नाग बंद कर लेता हूँ फिर सब आराम से हो जाएगा वाह, जैक, ये तो बढ़िया था मैं तो ये नहीं गर पाती उस कपड़े के पीन के साथ तुमने कमाल का काम किया? मुझे ठीक महसूस नहीं हो रहा है समझ आ गया तुम तो पीन को निकालना भूली गए अरे हाँ, धन्यवाद एमा, तुमने मुझे बचा लिया मुझे भी ब्रॉकली पसंद नहीं है लेकिन मैं यह कैसे खाऊंगी? हाँ, इसका जूस बना लेती हूँ हाँ, चेल्सी, इस तरह का जूस तो मैं भी पी सकती थी धन्यवाद, लेकिन मैं जानती हूँ इसे और भी बेतर कैसे बना सकती हूँ चॉकलेट सीरप यह इसके साथ अच्छे से जाएगा हाँ, और आइसक्रीम भी यह तो धमाकेदार होगा मुझे पूरा यकीन है यह स्वादिस्ट होगा चलो, खा कर देखो हाँ, इसकी सुगन ला जवाब है याम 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 बहुत स्वादिस्ट देखो, मैंने कमाल कर दिया हाँ, चेल्सी, तुम बहुत स्मार्ट हो चेल्सी को जूस और मुझे ऐसे ही खाना पड़ेगा अरे यार अब यह मुझे अच्छा भी लगा सिर्फ उतना ही नहीं है, और भी है नहीं, मुझे और नहीं चाहिए हाँ, आमा, तुम्हें थोड़ा तो सहना होगा इस बार चेल्सी धीमे गती में जैक तेज गती में और एमा मध्यम गती में कोला, वाह, आकिरकार कोट स्वादिस्ट मिला मैं पहले शुरू करती हूँ, मुझे बहुत सारा पीना है कितना स्वादिस्ट वाह, एमा, तुम्हें तो मध्यम गती से पीना था यही होगा, इसलिए हर बड़ी नहीं करना चाहिए मैं इससे सहमत हूँ, इसलिए मैं धीरे और सावधानी से पीऊंगी और देखो, को लगाए अब उफ, तुमने मेरा बोतल चुरा लिया पर कोई बात नहीं, मेरे पास एक और तरीका है चैल्सी, तुम्हारा एक और बहतरीन आइडिया वाँ, कितना अच्छा इस बाद तुम दीरे खाओगे जैक चैल्सी तेजी से और एमा मध्यम गती से और तुम लोग खाओगे लाल मेच मैं शुरू करती हूँ, ताकि मेरा काम जल्दी खत्म हो जाए मुझे तो देखकर ही तीखा लग रहा है भायानक, तुम कितनी हिम्मद वाली हो एमा यह उतना भी भायानक नहीं दीख रहा है मैं खाता हूँ तुम तो केवल उसे चाटकरी लाल हो गए हो यह उतना भी बुरा नहीं है और जल्दी खाना होगा उतना तीखा नहीं है हाँ, सच में बहुत तेज खा लिया हाँ, खत्म हो गया देखो कितनी लाल हो गई हो ओ, आग, ध्यान से जैक को फिर से तेज गती चेल्सी को धीरे और एमा को मध्यम फिर से कुछ बेकार इस बार खटे निम्बू शुब खामना है दोस्तो हाई, हो गया वाँ मैं कर सकती हूँ हाँ ओ, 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 कितना खटा मैं अब और नहीं कर सकती यह यह नहीं खाना लेकिन कोई और भी कल्प नहीं है हाँ, है, एक छोटा निम्बू ओ, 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 फिर भी तो मूँ बन ही गया यह तो जम ही गया ओ, ओ, धन्यवाद अब कभी वन निम्बू नहीं चूँँगा तो मैं इसे कैसे खाओ? अरे हाँ, कोला मुझे बचाएगा हमेशा की तरह एक बढ़ी आईडिया तुमने खटे निम्बू को कोला में डाल कर इसे स्वादिस्ट बना दिया बहुत बढ़िया हाँ, इससे स्वाद भी बेतर हो गया ओ, यह तो सो गए वाँ, चिप्स, कितना बढ़िया नास्ता चैल सी, इस वर तुम तेज गती में जैक सामाने गती में और आमा धीमी गती में ओ, मुझे ही धीरे क्यों चिप्स बहुत स्वादिस्ट होते हैं मैं भी इने जल्दी से खाना चाहता हूँ सौस, इसके साथ चिप्स और भी स्वादिस्ट हो जाएगा तेज और स्वादिस्ट, एकदम सही तुम लोग कितना धीरे कर रहे हो देखो, इसे ऐसे करना चाहिए देखो, कितनी तेज हूँ मुझे और चाहिए ओ, एमा के पास है मैं भी इसे मना नहीं करूँगा अरे, वो लोग चुरा रहे हैं, मदद करो एमा, अज तुम्हारी गती धीमी है पर तुमने अपने दोस्तों के साथ बांट कर खाया देखो, में लोग कितने खुश हैं क्योंकि उनके पेट भरे हुए है नोडल्स, वा, इस बार एमा तुम्हें जल्दी जैक को धीरे और चेल्सी को माध्यम मुझे नोडल्स बहुत पसंद है, बहुत बढ़िया मुझे भी, पर ऐसा लग रहा है कि किसी चीज की कमी है हाँ, नमक आब यह सही है मुझे थोड़ा शरारत करने का मन कर रहा है और चाहिए होगा उफ, यह किस ने किया? नोडल्स बरबाद हो गया है हाँ, मेरी चाल काम्याब हो गई इसको खाना सच में नामुम्किन है जैक, तुमने ऐसा क्यों किया? पर मैं तुमसे इसका बदला लेकर रहूँगी कॉक्रोच, यह तो बहुत बुरा है लेकिन मज़ेदार भी होगा यह लो जैक यह क्या अच्छी इतना गंदा अच्छी अब मेरी बारी है खाने की मुझे नूडल्स बहुत पसंद है लेकिन यह काटा मेरे लिए सही नहीं है अब यह बेटर है हाँ, इससे बहुत तेज हो रहा है और स्वादिस भी है हाँ, माँ तुमने बहुत अच्छा किया है हाँ, लेकिन तुमारा मुझ थोड़ा गंदा हो गया है आज आपने देखा कि खाते वक्त हरबड़ी करने की जरुवत नहीं होती है इससे कभी-कभी कुछ अजीव स्थितियां प्रकट हो जाती है खाने का मज़ा आराम से लेना चाहिए पर मिलेंगे दोस्टो